नमस्कार दोस्तों, भारतीय टीम ने दो हज़ार ग्यारह में world cup जीतकर सभी भारतीयों को गर्व से भर दिया था। अब साल दो हज़ार तेईस है, world cup स्टार्ट हो गया है। एशिया कप में धमाकेदार जीत के बाद तीनों फॉर्मेट में नंबर एक भारतीय टीम क्या ये world cup भी जीत पाएगी? घरेलू मैदान पर भारतीय टीम दूसरों पर हावी रहेगी या अपनी उन कमजोरियों को दोहराएगी जो अक्सर करती रहती है? क्या रोहित शर्मा और Virat Kohli की टीम अपना सर्वश्रेष्ठ दे पाएगी? क्या कहते हैं विशेषज्ञ, आइए देखते हैं इस वीडियो में। आपने एशिया कप का फाइनल मैच देखा होगा। भारतीय टीम ने श्रीलंका को बड़ी आसानी से हराकर एशिया कप का खिताब जीत लिया तो लोग खुशी में पटाखे दाग रहे थे। तब रोहित शर्मा ने थोड़ा मजाकिया लहजे में इंटरव्यू के दौरान ही कहा था कि world cup जीतने के बाद फोड़ो यार। यह बात उन्होंने भले मजाक में कही हो, लेकिन इसमें क्रिकेट के दीवाने देश का मिजाज समाया है। जो धोनी की अगुवाई में भारतीय टीम के दो हज़ार ग्यारह का विश्व कप जीतने के बाद विश्व स्तर पर कोई खिताब न जीत पाने की तकलीफ महसूस कर रहा है। उस तकलीफ को खत्म करने के लिए वनडे विश्व कप दो हज़ार तेईस से बेहतर वक्त और जगह दूसरी नहीं हो सकती। हम जानते हैं कि वनडे world cup चार साल में एक बार आता है, लेकिन ये एक महीना क्रिकेट के फैंस को बांधे रखता है। जब भारत पाकिस्तान का मैच होता है तो शाम सड़कें वीरान हो जाती हैं। क्रिकेट प्रेमी हो या बड़े बूढ़े, लड़के, औरतें, सब मैच देखने के लिए अपने जरूरी काम को अगले दिन के लिए टाल देते हैं। उम्मीद है इस बार भी ये पल जरूर आएंगे। धोनी के धुरंधरों ने जब दो हज़ार ग्यारह में विश्व कप जीता और कपिल देव के जाबांजों ने उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार विश्व कप जीता था, तो दोनों के बीच अट्ठाईस साल का लंबा फासला था। तो उम्मीद है कि रोहित के रंगदार इस world cup में यह फासला तोड़ देंगे। उन्नीस सौ पचहत्तर में वनडे क्रिकेट की शुरुआत के बाद से ही विश्व कप क्रिकेट के शानदार और आकर्षक आयोजन की तरह उभरा है, जिसे विश्वव्यापी स्वीकृति मिली और इनाम की राशि भी सबसे ज्यादा है। इसमें पैसों की भरमार से लेकर भरपूर ग्लैमर रहता है। भारतीय टीम जब उन्नीस सौ तिरासी में world cup खेलने इंग्लैंड पहुंची तो किसी ने भी नहीं सोचा था कि यह टीम इतिहास रच देगी। वेस्टइंडीज के तूफानी गेंदबाजों के सामने खिताबी मैच में टीम इंडिया सिर्फ एक सौ तिरासी रनों पर ऑल आउट हो गई, लेकिन मदन लाल, मोहिंदर अमरनाथ और बलविंदर संधू ने कमाल की गेंदबाजी की और भारत की एक सौ तिरासी रनों के जवाब में वेस्टइंडीज की टीम एक सौ चालीस रन पर ही सिमट गई थी। इस टूर्नामेंट में भारत ने भले ही किसी भी हैसियत से नहीं उतरा था, लेकिन विश्व कप जीतकर कपिल एंड कंपनी ने हर भारतीय का सीना चौड़ा कर दिया था। दो हज़ार ग्यारह तक क्रिकेट के पावर सेंटर का पश्चिम से पूरब आना तकरीबन पूरा हो चुका और आखिरकार भारत को दो हज़ार ग्यारह में क्रिकेट की world cup का मेजबानी करने का मौका मिला तो इससे कई उम्मीदें परवान चढ़ी, बल्कि प्रार्थनाएं की जाने लगी कि भारत घरेलू मैदान में world cup जीतेगा। फिर यह आखिरकार सचिन तेंदुलकर का आखिरी world cup था, जिन्हें भारत का सबसे प्रिय क्रिकेटर कहा जा सकता है। क्रिकेट भले टीम का खेल हो, पर भारतीय मुरीद तो अपनी सुपरस्टार शख्सियतों को पूजते हैं। इस world cup में कप्तान धोनी के साथ युवराज सिंह, सुरेश रैना, गौतम गंभीर, वीरेंद्र सहवाग, जहीर खान और मुनाफ पटेल ने बड़ी भूमिका निभाई थी। फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम ने वानखेड़े के मैदान पर श्रीलंका को हराकर विश्व कप अपने नाम किया था। गौतम गंभीर और धोनी की बल्लेबाजी ने कमाल दिखाया था। यह दूसरा मौका था जब भारतीय टीम विश्व विजेता बनी थी। भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश ने इस विश्व कप की मेजबानी की। घरेलू हालातों में भारत को पहले से ही खिताब जीतने का प्रबल दावेदार माना जा रहा था और हुआ भी वैसा ही। अब world cup दो हज़ार तेईस की बारी है और सभी मैच भारत में ही होने हैं, तो क्या भारतीय टीम यह कमाल इस बार भी कर सकती है? देखते हैं भारतीय टीम की उन खूबियों को जो जीत के पक्ष में है, साथ ही उन कमियों को जो चिंता का कारण बन सकते हैं। पिछले महीने एशिया कप के लिए भारत की टीम तमाम सवालों के साथ श्रीलंका पहुंची थी। ओपनर चल नहीं रहे थे। Virat Kohli का ओ डी आई में रनों का सूखा लंबा खिंच रहा था। के एल राहुल और श्रेयस अय्यर की मैच फिटनेस शक के दायरे में थी। ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या ने लंबे वक्त से गेंदबाजी नहीं की थी। गेंदबाज शार्दुल ठाकुर और अक्षर पटेल टीम में तो थे, लेकिन अपने प्रदर्शन के दम पर नहीं, बल्कि इसलिए कि टीम में ऑलराउंडरों की जरूरत थी। तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह चोट के लंबे वक्त के बाद वापसी कर रहे थे और इस बात का कोई सबूत नहीं था कि उन्होंने फॉर्म वापस पा लिया है। चार हफ्ते के बाद ही इन तमाम संदेहों पर विराम लग गया। भारतीय टीम ने एशिया कप में अपना दबदबा कायम करके और फिर छोटी सी वनडे सीरीज में शक्तिशाली ऑस्ट्रेलियाई टीम को हराकर सारे सवालों का जोरदार जवाब दे दिया। इस कैलेंडर साल में भारत के लिए ओ डी आई में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले शुभमन गिल के रूप में भारत के पास क्रिकेट की दुनिया के सबसे होनहार युवा बल्लेबाजों में से एक है। हाल ही में वनडे क्रिकेट में दस हजार रनों का शिखर छूने वाले रोहित शर्मा को भी आखिरकार आक्रमण और बचाव के बीच में वह संतुलन मिल गया जिसकी उन्हें लंबे समय से तलाश थी। Virat Kohli की क्षमता में अगर कभी किसी को शक था तो दिल्ली के इस बेहद कामयाब और उत्साही क्रिकेटर ने पाकिस्तान के खिलाफ अहम गेम में मैच जिताऊ शतक ठोक कर ओ डी आई में अपनी महारत की याद लोगों को दिला दी। वे अब वनडे में सचिन तेंदुलकर के उनचास शतकों के सदाबहार रिकॉर्ड से महज दो शतक दूर हैं। यह बात विश्व कप से पहले उनके रनों की प्यास को भड़काने के लिए काफी है।
के एल राहुल भी कहावत के फिनिक्स पक्षी की तरह राख से फिर उठ खड़े हुए हैं। वापसी के बाद उनके शानदार तिरानवे के बल्लेबाजी औसत ने अनेक तरीकों से भारत की मदद की, और वह भी तब जब सभी मैचों में लगातार वह विकेट कीपिंग भी करते रहे हैं। बल्लेबाज हार्दिक पांड्या को लेकर तो वैसे भी कोई परेशानी नहीं थी। टी ट्वेंटी के गेंदबाज के तौर पर भी हार्दिक पांड्या भी प्रमाणित पूंजी हैं। उन्होंने वनडे मैच में भी अपनी खूबी बखूबी निभाई है। दरअसल भारत की एकजुट गेंदबाजी भी इस तरह उभरी कि चर्चा का विषय बन गई। बुमराह इस तरह गेंद फेंक रहे हैं मानो वो कभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से दूर नहीं रहे। तेज गति और चतुर जमावट के बल पर शीर्ष क्रम के बल्लेबाजों को उसी तरह आउट कर रहे हैं जैसे लंबी चोट के ग्यारह महीने से पहले करते थे। एशिया कप में मैन ऑफ the tournament रहे चाइना मैन कुलदीप यादव ने पूरे क्रिकेट जगत को उनकी गुगली को समझने की कोशिश में सिर खुजलाने पर मजबूर कर दिया। हमेशा उत्साह से लबालब मोहम्मद सिराज ने अतिरिक्त उछाल से विपक्षी टीम के बल्लेबाजों को हाथ पैर पटकने को मजबूर किया है। एशिया कप के फाइनल में उनके छह विकेट इसके सबूत हैं। मगर बाहर से मजबूत दिखती भारतीय टीम को समग्रता में समझने की कोशिश करें और बारीकियों की पड़ताल करें तो उसकी इन मजबूत दीवारों में कुछ दरारें दिखाई देने लगती हैं। एक तो ऑलराउंडरों की कमी है। क्रिकेट में ऑलराउंडर खिलाड़ी जरूरत बन गए हैं, वनडे में तो और भी, जहां बल्ले से भी योगदान दे सकने वाले गेंदबाजों और गेंदबाजी में भी कारगर बल्लेबाजों को तवज्जो दी जाती है। यही दो हज़ार ग्यारह में भी भारत की कामयाबी का राज था, जब वीरेंद्र सहवाग, युवराज सिंह, सुरेश रैना और इरफान पठान जैसे खिलाड़ियों ने बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी में भी अहम कामयाबी हासिल की। लेकिन यह खूबी मौजूदा भारतीय टीम को नसीब नहीं है। शीर्ष क्रम का उनका कोई भी बल्लेबाज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लगातार गेंदबाजी नहीं कर रहा है। ऐसे टूर्नामेंट में जहां शीर्ष दस नंबर तक बल्लेबाजी करते हैं, भारत शार्दुल, अक्षर और अश्विन सरीखे ऑलराउंडरों को बुलाकर ज्यादा से ज्यादा आठ नंबर तक बल्लेबाजी को रख सकता है। सच तो यह है कि विश्व स्तरीय टीमें बेधड़क और निर्भीकता से खेलते हुए उस खास कयामत के दिन अपने प्रदर्शन को दो एक पायदान ऊंचा उठाने के लिए जानी जाती हैं। दूसरी तरफ भारतीय टीम इसी कंडीशन में औसत क्रिकेट खेलती है। क्या ये एक सौ चौवालीस करोड़ भारतीयों की उम्मीदें हैं जो पस्त और परेशान कर देती हैं? साइमन डल ने कुछ यूं कहा था कि भारतीय आंकड़ों से प्रेरित क्रिकेट खेलते हैं। ये अपने आंकड़ों को लेकर काफी चिंतित रहते हैं। ये जोखिम लेने से इतना डरते हैं, वो इसलिए कि पता नहीं क्या कहा और न्यूज़पेपर में छापा जाएगा। इसके उलट घर में खेलने का फायदा भारत के लिए सबसे बड़ा मौका भी लेकर आया है। इसमें कोई शक नहीं कि परिस्थितियों का जाना पहचाना होना घरेलू टीमों को जीत में बढ़त देता है। इस लिहाज से भारत में भारत से बेहतर कोई नहीं ठहरता। दो हज़ार उन्नीस से भारत में खेले गए ओ डी आई मैचों में सुविधा तुलना करने पर कोई टीम भारत से आगे नहीं ठहरती।
इस बात में हालांकि कुछ दम है कि I P L में खेलने से विदेशी खिलाड़ियों को भारतीय परिस्थितियों का अभ्यस्त होने में मदद मिली है। वहीं आंकड़े गवाह हैं कि घरेलू मैदानों पर खेलने से भारत को मिलने वाला फायदा अब भी ज्यादातर टीमों के लिए परेशान करने वाली बात रही है। महान बल्लेबाज और उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप के विजेता सुनील गावस्कर ने कहा, मेरी राय में यह बिल्कुल साफ है कि भारतीय जनता को विश्व कप की जीत से कम कुछ भी रास नहीं आएगा। द्रविड़ और यहाँ तक कि रोहित शर्मा के लिए भी कोच और कप्तान के तौर पर उनकी विरासत इस बात से तय होगी कि इस विश्व कप में भारत का अभियान कहाँ खत्म होता है। वैसे आपको क्या लगता है कि इस बार फाइनल में भारतीय पटाखे फोड़ेंगे या फिर पिछले दो फाइनल की तरह मायूसी ही हमारे हाथ आएगी? यह बहुत हद तक ऐसे फैक्टर पर निर्भर करेगा जो क्रिकेट खेल क्षमता से एकदम परे है। अक्टूबर नवंबर के महीने में देर शाम की गिरने वाली ओस की बूंदें मैच के नतीजे तय करने में टॉस जीतने को बेहद महत्वपूर्ण बना देती हैं। फिर बारी आती है कौन कितना खुशकिस्मत रहा, मसलन कौन अजीब तरीके से रन आउट हुआ, किसे कैच छूटने से जीवनदान मिला और वो अच्छी बल्लेबाजी कर सका, या फिर बेमौसम बरसात ने खेल को बाधित कर दिया। बहरहाल किस्मत के बिना किसी टीम के लिए क्रिकेट में सफलता की गारंटी नहीं है और ऐसी ही खूबसूरत अनिश्चितताएं ही क्रिकेट विश्व कप को सबसे महान खेल आयोजनों में से एक बनाती है। इस उम्मीद में कि इस बार भी खूबियां कमजोरियों पर भारी पड़ेंगी, तीसरा World Cup भारत के नाम रहेगा। आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।